ये चटपटा मिर्च का अचार आप घर पे रखे बैसिक इंगिरियन से बना लेंगे और ये सिर्फ 10 मिर्ट में बन जाता है इस अचार को आप 15 दिन के लिए स्टोर भी कर सकते हैं तो हाई अवरिवन वेलकम टू माई चैनल इटविद दल जी तो मैंने यहाँ पर हाफ केजी मोटी वाली मिर्ची लिए इसे धोकर अच्छे से पोच लेंगे चोपर में डालकर बारिक चॉप कर लेंगे आप मिर्च को काट कर भी बना सकते हैं अब इसमें मसाले एट करेंगे तो एक जार में पांच चमच खड़ा धनिया, पांच चमच सोफ, पांच चमच राई और एक चमच मेथी डाना दालकर इसे दरदरा ग्राइन कर लेंगे चॉप्ड मिर्च में ग्राइन दरदरे मसाले को डालेंगे अब इसमें पाउडर मसाले एट करेंगे एक चमच कलोंजी, दो चमच नमक, एक चमच लाल मिर्ची पाउडर, एक चमच हल्दी पाउडर, एक चमच धनिया पाउडर और तीन चमच आमचूर पाउडर डालेंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे हाफ लीटर सरसो के तेल को पहले अच्छा गरम कर लेंगे फिर इसे थंडा कर लेंगे गुनगुना सरसो का तेल अचार में डालकर अच्छे से मिक्स कर लेंगे थंडा होने पर दो से तीन चमच विनेगर डालेंगे और एर टाइट कंटेनर में स्टोर कर लेंगे